हे दोस्तों एक दिन मैं अपने फ्रेंड के साथ बाते कर रहा था और तब ही वहाँ से एक बहुत ही बीटिफुल रेड कलर की फरारी गई मेरा फ्रेंड वो कार देखके काफी एक्साइटेड हो गया और फिर उस कार की तारीफ पे तारीफ करने लगा उसकी एकसाइटमेंट देखके मैंने उससे कहा तू भी जरूर खरीदने एक ऐसी ही कार ये सुनके उसका पुरा जोश खतम हो गया और उसने कहा नहीं यार मैं तो अपने उकात के हिसाब से ही सोचता हूँ जो चीज कभी होने नहीं वाली वो सोच के टाइम क्यो वेस्ट करना तब मुझे उसके साथ बहुत सी बाते शेर करने और समझाने दिल करी जो मैंने मेंने मेंटर्स और बुक से सीकी थी लेकिन मुझे पता था वो साई टाइम नहीं है इसलिए मैंने उसे कुछ नहीं कहा पर आज मैं आप लोगों को वो प्रिंसिपल्स डेफिनेटली बताना चाहता हूँ नमबर वन रिच पीपल थिंक बिग वोव पीपल थिंक स्मॉल हमेशा बड़ा सोचो तब ही आपके साथ रियल में कुछ बड़ा होगा मुझे 100% यकीन है अगर मेरा वो फ्रेंड अपनी उसी मेंटालिटी के साथ अपनी लाइफ बिताएगा तो वो शुरली कभी फरारी नहीं खरीद पाएगा विकॉस फैक्ट की बात ये है कि लाइफ आपको उतनी ही चीज़े देगी जितनी आप उसे मागने की हिम्मत रखते हो मतलब अगर आप ये सोचते हो कि मुझे ठीक ठाक जॉब मिल जाए फिर एक ठीक ठाक घर और गाड़ी खरीद लू और फिर एक ठीक ठाक जिन्दगी बिताओ तो लाइफ आपको ज़दा स्यदा एक ठीक ठाक जिन्दगी ही देगी या यूजूली उससे भी कम मेरे फ्रेंड की तरह हम भी जाने अनजाने में अपने दिमाग और अपनी केपिबिलिटीज को एक लेवल दे देते हैं और बैरियर्स बना देते हैं जिसके आगे हमें सोचना भी सही नहीं लगता जैसे कि ये घर हमारी हैसियत के बाहर है ये चीजे तो हम सपने में भी नहीं करीच सकते मैं ये सब कभी अचीव कर ही नहीं पाऊंगा एक्सेक्टरा एक्सेक्टरा जब हम ऐसे बैरियर्स डाल देते हैं हमारी सोच पे तो रियल में भी फिर वैसे ही होता है और हम कभी उस बैरियर को क्रोस करके कुछ अचीव नहीं कर पाते पर सच तो यह है कि इंसान के अंदर इतनी capabilities है कि वो पुरी दुनिया में बदला वला सकता है जिसके सामने बस एक फराडी खरीदना ट्रस्ट मी कुछ भी नहीं है एक्जैंपल हैंरी फोर्ड ने जब अपनी बड़ी सोच के साथ ये decision लिया कि वो एक ऐसी गाड़ी बनाएंगे जिसके चलने के लिए घोड़ो की जरूरत नहीं होगी तो सभी सोच को बकवास और impossible बोलते थे पर उन्हें पता था चीज़े impossible तभी होती है अगर आप उसे impossible मान लो तो इसलिए उन्होंने लोगों की बाते ignore करके उस impossible सी चीज़ को possible करके दिखाया इसके बाद फिर से सभी छोटी सोच वाले लोगों ने उन्हें कहा कि ये बन तो गया है पर इसे कोई use नहीं करेगा क्योंकि ये बहुत risky है ये है वो है उन्होंने फिर उन पे ध्यान नहीं दिया और at the end ऐसा चेंज लाया दुनिया में कि लोगों ने घोडे से चलने वाली गाड़ी यूज करना ही बंद कर दी ट्रैवलिंग के लिए एक quote है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है Norman Vincent का बड़ा सोचो और उसे सच बनाने के लिए actions लो शायद आप जैसा चाहते हो exactly सब कुछ वैसा ना हो लेकिन यकीन करो आप अपनी उस बड़ी सोच के साथ कुछ ना कुछ बड़ा जरूर अचीफ कर लोगे बिकॉज बड़ा सोच के ही लोग बड़े बन पाते हैं और छोटा सोचने वाले हमेशा छोटे रह जाते हैं इसा कितनी बार हुआ है कि आपने किसी अमीर इंसान की बात की हो और लोगे ने आपको ये कहा हो कि अरे ये सब लालची लोग है जो दो नंबर का काम करके आगे बढ़ते हैं आपका तो पता नहीं मैंने ऐसी बाते बहुत बार सुनी है और यूजूली उनके मूँसे जो गरीब है और खुद दिन में 100 गलत काम करते हैं पैसो के लिए पूब मेंटालेटी वाले लोगों को लगता है कि हर अमीर इंसान कुछ गलत करके ही आगे बढ़ता है जो की सच नहीं है पर वो ऐसा सोचते हैं क्योंकि कहीं न कहीं वो उन्हें पसंद नहीं करते हैं और उन्हें नीचे गिराने के सोचते हैं जबकि अमीर मेंटालेटी वाले लोग सक्सेस्फुल लोगों से इंस्पायर होते हैं उन्हें और उपर बढ़ानी की कोशिश करते हैं वो उनसे जलने के बजाए उनसे सीखते हैं और फिर खुद भी और सक्सेस्फुल बनते हैं ये वन अव दो मोस्ट इंपोर्टन प्रिंसिपल है जो रिच को पूर से अलग करता है हम सब एक नाएक ऐसे इंसान को जानते ही हैं जिसे लगता है उसे दुनिया की हर चीज़ पता है आप उससे कुछ पूछो या ना पूछो वो आपको फुल कॉन्फिदेंस में पॉलिटिक्स, ग्लोबलाजेशन और ऐसे बड़े-बड़े कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स की बाते ऐसे बताएगा जैसे उसने उन सब फील्ड में पीएजडी करके सालो उन में काम किया हो और अगर गलती से आप उसे कुछ अच्छा समझाना चाहोगे तो वो हमेशे आपको बोलेगा मुझे मत सिखाओ, मुझे पता है सब कुछ ये और कुछ नहीं, बस एक पूर मेंटालिटी की पहचान है अलबर्ट आइंस्टेन का कोट है मतलब मैं जितना जादा चीज़ों के बारे में सीखता हूँ उतना मुझे समझ आता है कि मुझे कितना कुछ नहीं पता उन्हीं चीज़ों के बारे में ये वो इंसान कह रहा है जिसके स्मार्टनेस की दुनिया आज भी तारीफ करती है और हम यहाँ थोड़ी बहुत न्यूज देखके पेपर्स या बुक पढ़के ये सोचते हैं कि हमें सब पता है और अगर दुनिया हमारे हिसाब से चलने लगेगी तो कुछ बुरा होगा ही नहीं कभी अब मैं यह नहीं बोल रहा कि दुनिया में सब कुछ सही या सब कुछ गलत हो रहा है पर बात यह है कि चीज़ें हमें जितनी सिंपल लगती है एक्चुल में उतनी सिंपल होती नहीं तो आप यह मत अज्यूम करो कि आपको सब कुछ पता है रिच लोगों की एक आदत होती है कि वो कितना भी सीख ले या पढ़ ले वो और सीखने से पीछे नहीं हटते कि कहीं उन्हें कुछ ऐसी काम की बात ना पता चल जाया जो उन्हें अभी तक नहीं पता वारन बफिट जोके वर्ल्ड के रिचस्ट और मोस्ट सक्सेस्फुल इन्वेस्टर्स में से एक है वो दिन में 8 घंटे बुक्स पढ़ते हैं नियरली 600 पेजेस से 1000 पेजेस तक बिल गेट्स एटलीस्ट 50 बुक हर साल पढ़ते हैं और ऐसे ही Mark Cuban, Elon Musk और सारे बड़े CEO's बहुत सारी बुक्स पढ़ते हैं और नॉलेज लेते ही रहते हैं ये लोग दुनिया के कुछ सबसे समझदार और अमीर इंसान हैं पर फिर भी इनका attitude ऐसे नहीं है कि मैं इतना सक्सेस्फुल हूँ मुझे क्या जरूरत है सीखने की किसे से भी बलकि ये आज भी उतने ही open mind से सीखते हैं जितना पहले सीखते थे और यही रीजन है कि ये दुनिया के सबसे सक्सेस्फुल लोगों में से एक बन गये है आपको भी सक्सेस्फुल बनना है और खुश रहना है तो बुक्स पढ़ो नॉलेज लो अलग-लग सोर्स और मेंटर्स से और फिर सबसे में सीखने के बाद एक्शन लो और उस नॉलेज का यूज करो ये तीन प्रिंसिपल्स थे उन 17 प्रिंसिपल्स में से या नीचे दिये हुए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाके audible.com एक Amazon कंपनी है जो आपको एक free audiobook देती है with 30 days trial जिसमें आप ये free audiobook को किसी दूसरी audiobook से replace भी कर सकते हो बिना पैसे दिये like करे अगर आपको ये प्रिंसिपल्स काम के लगे अपने views कमेंड करे शेर करें इस वीडियो और चैनल को अपने friends and family के साथ इसे मुझे काफी help मिलेगी सब्स्राइब करें मैं और ऐसे काम के principles आपके साथ शेर करता रहूँगा usually हर week और finally, thanks for watching